Hey guys welcome back to my channel. तो आज के इस वीडियो में आपको रिव्यू दूंगा Hammer Pulse X smart watch का। इस वॉच के अंदर आपको 1.83 इंचेस का बड़ा सा डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा। उसी के साथ कॉलिंग फीचर्स भी देखने को मिल जाएंगे, वो भी अंडर टू थाउजेंड रुपीज़ में। तो आज के इस वीडियो में इसका फुल रिव्यू देने वाला हूं और बताने वाला हूं कि क्या ये वर्थ इट है या फिर नहीं है। बाकी वीडियो को एंड तक ज़रूर से देखना, क्योंकि आज इस वीडियो में इन डेप्थ यहाँ पे मैं टेस्ट करके बताने वाला हूँ इस वॉच के फीचर्स का। तो चलिए एक बार इसके बॉक्स को ओपन करके चेक करते हैं। तो यहाँ पे एक बार इसके बॉक्स को मैं ओपन कर लेता हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको ये स्मार्ट वॉच देखने को मिल जाएगी और काफ़ी लाइट वेट स्मार्ट वॉच लग रही है। बाकी इसके कुछ और बॉक्स कंटेंट्स चेक कर लेते हैं एक बार। ओके, सो यहाँ पे आपको वायरलेस चार्जिंग केबल देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे आप देख सकते हो कोई भी मैग्नेटिक पिन्स वगैरह प्रोवाइड नहीं की हुई है और ट्रूली वायरलेस चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा इस स्मार्ट वॉच के अंदर, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। उसी के साथ यहाँ पे आपको सिलिकॉन स्ट्रैप्स देखने को मिल जाएंगे और स्ट्रैप्स के ऊपर हैमर की ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगी। बाकी स्ट्रैप्स की क्वालिटी भी अच्छी है। और यहाँ पे आपको नेक्स्ट देखने को मिल जाएगी यूजर मैनुअल, जिसके अंदर काफ़ी सारे इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की हुई है और लास्ट में वारंटी रजिस्ट्रेशन कार्ड देखने को मिल जाएगा। तो टोटल ये सारे कंटेंट्स देखने को मिल जाएंगे। बाकी चलिए एक बार इस स्मार्ट वॉच को चेक कर लेते हैं, पर उससे पहले मैं एक बार स्ट्रैप्स लगा लेता हूँ। ओके, तो स्ट्रैप्स को मैंने इंस्टॉल कर दिया है और स्ट्रैप्स के साथ यहाँ पे आप देख सकते हो कि लुकिंग वाइज काफ़ी अच्छी दिखती है ये स्मार्ट वॉच। और क्योंकि इस स्मार्ट वॉच का साइज़ काफ़ी कॉम्पैक्ट है तो फिर ये वाली वॉच मैं male as well as females के लिए भी आपको सजेस्ट कर सकता हूँ, या फिर जिनकी थिन या फिर मीडियम रिस्ट हो उनके लिए भी बेस्ट है, क्योंकि काफ़ी लोगों को ऐसी स्मार्ट वॉच चाहिए होती है जो कि बिल्कुल बल्कि नहीं हो और थोड़ा शॉर्ट एंड स्वीट टाइप की हो। तो ये बिल्कुल उसी टाइप की स्मार्ट वॉच है और काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट भी है। तो जिन लोगों की थिन रिस्ट हो या फिर मीडियम रिस्ट हो उनके लिए तो बेस्ट है। बाकी इस वॉच का मैं गिव अवे भी कर रहा हूँ। गिव अवे में पार्टिसिपेट करना बहुत ईजी है। जस्ट इस वीडियो को लाइक करो, नीचे कमेंट ड्रॉप करो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। बस इतना सा करना है और आप एलिजिबल हो जाओगे इस वॉच का गिव अवे जीतने के लिए। बाकी एक बार इस वॉच को ऑन करके चेक करता है। ओके, सो वॉच ऑन हो रही है। तब तक अगर बात करें इसके बिल्ड क्वालिटी की तो यहाँ पे आपको साइड्स में मेटालिक बिल्ड देखने को मिल जाएगी। टोटल यहाँ पे थ्री बटन्स देखने को मिल जाएंगे और तीनों ही वर्किंग रहने वाले हैं, प्लस क्राउन भी वर्किंग रहने वाला है इस स्मार्ट वॉच का। बाकी यहाँ पे बैक साइड में पॉलीकार्बोनेट बिल्ड प्रोवाइड की हुई है और कुछ सेंसर्स भी प्रोवाइड किए हुए हैं। इस वॉच के अंदर आपको स्पीकर और माइक्रोफोन भी प्रोवाइड किया गया है। इसका मतलब ये भी एक कॉलिंग वॉच रहने वाली है। बाकी अगर बात करें इसके डिस्प्ले की तो सबसे पहले मैं एक बार ब्राइटनेस बढ़ा देता हूं ताकि इसका डिस्प्ले विजिबल हो।
ओके, सो अगर बात की जाए इसके डिस्प्ले की तो इस वॉच के अंदर 1.83 इंचेस का डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा और बिल्कुल मिनिमम से बेजल्स प्रोवाइड किए हुए है। बाकी अगर बात की जाए इसके डिस्प्ले क्वालिटी की तो ओवरऑल डिस्प्ले क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। बाकी आप अगर चाहो तो क्राउन को रोटेट करके वॉच फेसेस वगैरह चेंज कर सकते हो। और यहाँ पे अगर बात की जाए ब्राइटनेस की तो ब्राइटनेस भी अच्छी खासी देखने को मिल जाएगी। उसी के साथ अगर बात की जाए यूआई की तो इसमें नीचे की तरफ स्वाइप करके कंट्रोल पैनल देखने को मिल जाएगा। राइट की तरफ स्वाइप करके यहाँ पे आपको कुछ रिसेंट एप्लीकेशंस वगैरह देखने को मिल जाएंगे। ऊपर की तरफ स्वाइप करके यहाँ पे आपको काफ़ी सारे एप्लीकेशंस वगैरह देखने को मिल जाएंगे। और अच्छी बात यह है कि वॉच के अंदर बिल्कुल भी लैग्स वगैरह शो नहीं होते और बिल्कुल स्मूथ सा ट्रांजिशन है, तो आप एप्लीकेशन वगैरह आराम से एक्सेस कर सकते हो। प्लस क्राउन को रोटेट करके जूम इन और जूम आउट भी कर सकते हो। बाकी अगर बात की जाए यहाँ पे I think दो बार प्रेस करके मेन्यू स्टाइल चेंज होगी, तो आप देख सकते हो इसके अंदर और भी बहुत सारी मेन्यू स्टाइल्स प्रोवाइड की हुई है, तो ये आप अपने हिसाब से एक्सेस कर सकते हो। ये वाली लिस्ट स्टाइल है, उसके बाद ये वाली, then this, ये फोर ऐप्स है और बेसिकली ये सभी मेन्यू स्टाइल्स आपको देखने को मिल जाएगी इस स्मार्ट वॉच के अंदर, जिसमें से मेरे को लिस्ट स्टाइल थोड़ी ठीक लगती है। बाकी नेक्स्ट यहाँ पे अगर इसमें लेफ्ट की तरफ स्वाइप करोगे तो यहाँ पे वॉच फेसेस चेंज होंगे और कुछ नहीं होगा। बाकी इस वाले बटन को प्रेस करके स्पोर्ट्स मोड एक्टिवेट हो जाएंगे, तो ये सभी स्पोर्ट्स मोड आप अपने हिसाब से एक्सेस कर सकते हो। इस वाले बटन को प्रेस करके यहाँ पे देखते हैं क्या होता है। तो इस वाले बटन को प्रेस करके भी एप्लीकेशंस वगैरह ओपन होंगे और नीचे वाले बटन को प्रेस करके वॉच को ऑन या ऑफ कर सकते हो। तो काफ़ी यूज़र फ्रेंडली सा यूआई है, उतनी ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम नहीं होगी। बाकी इस वॉच को एक बार फ़ोन से कनेक्ट कर लेता हूँ, फिर एक एक करके इसके फीचर्स चेक कर लेंगे। ओके, सो वॉच को मैंने कनेक्ट कर दिया है और अब अपन एक एक करके इस वॉच के फीचर्स चेक कर लेते हैं। यहाँ पे अगर बात की जाए सबसे पहले फीचर की, तो सबसे पहले यहाँ पे आपको डायलर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और यहाँ से आप किसी को भी कॉल्स वगैरह कर सकते हो। फ़ोन से कॉल्स लगेंगे पर इस स्मार्ट वॉच से बात कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे एक कॉल करके बताता हूँ।
एयरटेल में आपका स्वागत है। एयरटेल 5G plus अब लाइव है। प्रीपेड संबंधित जानकारी के लिए एक दबाएं। एक्सट्रीम फाइबर और फिक्स लाइन के लिए दो दबाएं।
ओके, सो उम्मीद है आपको इसके स्पीकर क्वालिटी का आइडिया लग गया होगा। स्पीकर क्वालिटी अच्छी खासी देखने को मिल जाएगी। उसके बाद है यहाँ पे कॉन्टैक्ट्स का ऑप्शन और कॉन्टैक्ट्स वगैरह आप सिंक कर सकते हो। उसके बाद है कॉल लॉग्स, तो कॉल लॉग्स वगैरह भी चेक कर सकते हो। Then messages है, मैसेजेस में बेसिकली फ़ोन के नोटिफिकेशन आपको देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद है पेडोमीटर, और इस वॉच के अंदर एक्यूरेट पेडोमीटर प्रोवाइड किया गया है और ये आपके जो किलोमीटर्स, कैलोरीज है और बाकी सारे डिटेल्स है वो सभी को आराम से बता देगा। उसके बाद है स्लीप मॉनिटर का ऑप्शन, उसके बाद है सेडिमेंट्री रिमाइंडर, तो ये वॉच आपको रिमाइंड करती रहेगी अगर आपको ज़्यादा ही बैठे रह जाओ तो। उसके बाद है रिमोट कैप्चर रिमोट कैमरा वाला फीचर, और ये फीचर भी काफ़ी यूजफुल हो सकता है। उसके बाद है ब्लूटूथ म्यूजिक का ऑप्शन, और क्योंकि इस वॉच के अंदर इनबिल्ट स्पीकर प्रोवाइड किए गए हैं तो इस वॉच के अंदर ही म्यूजिक भी सुन सकते हो। उसके बाद है फाइंड डिवाइस का ऑप्शन, और उसके बाद है अलार्म। सो इस वॉच के अंदर आप एप्लीकेशन से अलार्म वगैरह भी सेट कर सकते हो। और उसके बाद है सेटिंग्स का ऑप्शन, जिसके अंदर पहला ऑप्शन है ब्राइटनेस का, जो कि आप एडजस्ट कर सकते हो। हैंड लाइट का ऑप्शन है, स्क्रीन टाइम है, do not disturb mode है, शॉक वाला feature basically raise to wake gesture होने वाला है जो कि अच्छे से वर्क करता है। उसके बाद है मेन्यू स्टाइल्स, जो कि मैं आपको बता ही चुका हूँ। उसके बाद है फाइंड डिवाइस का ऑप्शन, और अच्छी बात यह है कि इस वॉच के अंदर आप पासवर्ड भी लगा सकते हो, तो पासवर्ड लगाने का भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। उसके बाद है बेसिक से फीचर्स यहाँ पे, और सेटिंग्स के बाद यहाँ पे है अबाउट सेक्शन, और उसके बाद है यहाँ पे ब्राइटनेस, फिर क्यूआर कोड देखने को मिल जाएगा इसके एप्लीकेशन का, और फिर है यहाँ पे रीसेट शटडाउन, और यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है यहाँ पे हार्ट रेट वाला फीचर, तो इसको चेक कर लेता है। वैसे यहाँ पे कुछ एलईडी लाइट्स वगैरह ब्लिंक कर रही है, और हार्ट रेट वगैरह की एक्यूरेसी को लेकर मैं इतना श्योर नहीं हूँ, तो heart rate, blood pressure, blood oxygen, इन सबको लेकर मैं उतना श्योर नहीं हूँ। उसके बाद है यहाँ पे लैंग्वेज का ऑप्शन, और लैंग्वेज के अंदर आप अपने हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हो। स्पोर्ट्स मोड देखने को मिल जाएंगे, बहुत सारे स्पोर्ट्स मोड प्रोवाइड किए गए हैं इस स्मार्ट वॉच के अंदर, जो कि आप अपने हिसाब से एक्सेस कर सकते हो। उसके बाद है टॉर्च का फीचर, और उसके बाद है वेदर, आप प्रीवियस सेवन डेज का वेदर चेक कर सकते हो। उसके बाद है स्टॉप वॉच, स्टॉप वॉच आप अपने हिसाब से एक्सेस कर सकते हो। और नेक्स्ट यहाँ पे ऑप्शन है कैलकुलेटर का, और क्योंकि इस वॉच के अंदर टच रिस्पॉन्स अच्छा है तो कुछ भी कैलकुलेशंस आप आराम से कर सकते हो। उसके बाद है यहाँ पे मेन्यू स्टाइल का फीचर, then यहाँ पे सीरी का फीचर देखने को मिल जाएगा। तो अगर आपके पास एंड्रॉयड है तो गूगल असिस्टेंट एक्टिवेट हो जाएगा, और अगर आईओएस है तो सीरी फीचर इनेबल हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन देखने को मिल जाएगा ब्रीथ का, और उसके बाद है व्हाट्सएप, फेसबुक, स्काइप, ट्विटर। तो व्हाट्सएप के नोटिफिकेशन इसके अंदर देखने को मिल जाएंगे, फेसबुक के इसके अंदर। तो इस टाइप से आप यहाँ पे रेस्पेक्टिवली नोटिफिकेशंस देख सकते हो। उसके बाद लास्ट में ड्यूअल मोड प्रोवाइड किया हुआ है। तो ओवरऑल ये सारे फीचर्स प्रोवाइड किए हुए हैं इस स्मार्ट वॉच के अंदर। और लास्ट में अगर बात करें कंक्लूजन की, तो इस वॉच को मैं आपको डेफिनेटली रिकमेंड कर सकता हूँ, क्योंकि 2000 के अंदर आपको कॉलिंग फीचर्स मिल जाते हैं, प्लस यहाँ पे एक कॉम्पैक्ट सा डिज़ाइन देखने को मिल जाता है। और अच्छी बात यह है कि एक लाइट वेट स्मार्ट वॉच है, तो जिन लोगों की थिन रिस्ट हो या फिर फीमेल्स के लिए ये वॉच परफेक्ट है। तो अगर आपको परचेज करनी हो तो Buying link प्रोवाइड की हुई है डिस्क्रिप्शन में, डिस्क्रिप्शन जरूर से चेक कर लेना। बाकी मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।